नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिक्षा की ज्योति all classes पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं और लास्ट क्लास में हमने चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ा था। आज हम बिंदुसार के बारे में पढ़ेंगे, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी था। जो बिंदुसार था वो चंद्रगुप्त मौर्य का इकलौता पुत्र था। तो पहले हम एक कविता के माध्यम से बिंदुसार की जीवनी के बारे में जानते हैं, फिर इसको डिटेल से पढ़ेंगे। जन्म हुआ 320 बीसी में, जिसका पिता चंद्रगुप्त मौर्य जैसा महान था सम्राट। जन्म हुआ 320 बीसी में, जिसका पिता चंद्रगुप्त मौर्य जैसा महान था सम्राट, इसीलिए तो बिंदुसार कहलाया था अमित्रघात। इसीलिए तो बिंदुसार कहलाया था अमित्रघात। यूनानियों ने कहा अमित्र चेटस, यूनानियों ने कहा अमित्र चेटस, वायु पुराण में भद्रसार, जैन ग्रंथों में सिंहसेन कहलाया था। आजीवक संप्रदाय का था अनुयायी, इसके दरबार में डाइमेकस राजदूत भी आया था। सीरिया नरेश एंटियोकस से दार्शनिक सूखे अंजीर व मदिरा मंगवाई थी। बिंदुसार ने सुभद्रांगी समेत सोलह रानियों से शादी रचाई थी। बिंदुसार ने सुभद्रांगी समेत सोलह रानियों से शादी रचाई थी। तो ये थी कविता बिंदुसार की, जो मैंने आपको याद कराने के लिए बनाई है। तो अब हम डिटेल से बिंदुसार के बारे में पढ़ते हैं। जो बिंदुसार थे, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, वो चंद्रगुप्त मौर्य के उत्तराधिकारी थे। जो उनका शासनकाल था बिंदुसार का, वो दो सौ अठानवे बीसी से दो सौ तिहत्तर बीसी तक था। इसका जन्म 320 बीसी में हुआ था। अमित्रघात का जो अर्थ होता है, अमित्र, अमित्र जो मित्र नहीं है, भाई जो मित्र नहीं है तो वो शत्रु तो है। अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रु विनाशक, अर्थात बिंदुसार को अमित्रघात कहा जाता था कि उसने अपने सारे शत्रुओं का नाश कर दिया था। तारानाथ बौद्ध भिक्षु ने कहा कि बिंदुसार ने 16 राज्यों को विजित किया था। एक तारानाथ बौद्ध भिक्षु थे जिन्होंने कहा कि जो बिंदुसार थे उन्होंने 16 राज्यों को विजित किया था। यूनानियों ने इसे अमित्र चेटस कहा। वही अमित्र चेटस का अर्थ भी अमित्रघात से ही लिया जाता है। वायु पुराण में इसे भद्रसार या वारिसार कहा गया। जैन ग्रंथों में बिंदुसार को सिंहसेन की उपाधि दी गई। जो बिंदुसार थे वो आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे। जो बिंदुसार थे वो आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे।
जो आजीवक संप्रदाय था उसकी जो स्थापना की थी वो मखली गोसाल ने की थी। किसने की थी? मखली गोसाल ने। स्ट्रेवो के अनुसार, स्ट्रेवो एक विद्वान थे, उन्होंने कहा कि सीरिया के नरेश एंटीओकस थे, उससे बिंदुसार ने उसके एंटीओकस ने बिंदुसार के दरबार में डाइमेकस नाम का एक राजदूत भेजा था। डाइमेकस को माना जाता है कि वो जो मैगस्थनीज थे उनका उत्तराधिकारी माना जाता है। मैगस्थनीज आपको याद है कि जो सिकंदर का सेनापति सेल्यूकस निकेटर था, उसके साथ चंद्रगुप्त मौर्य का युद्ध हुआ था और जो चंद्र सेल्यूकस निकेटर का जो राजदूत था वो मैगस्थनीज था और मैगस्थनीज का उत्तराधिकारी डाइमेकस को माना जाता है। एथीनियस के अनुसार जो बिंदुसार थे उन्होंने एंटीओकस से मदिरा, सूखे अंजीर व एक दार्शनिक भेजने की प्रार्थना की थी, लेकिन एंटीओकस ने मदिरा भी भेज दी और सूखे अंजीर भी भेज दिए, लेकिन उसने दार्शनिक नहीं भेजे थे। बिंदुसार का जो जन्म था वो 320 बीसी में हुआ था। उनके पिता महान सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य थे। माता का नाम कहा जाता है कि दुर्धरा था। बिंदुसार की 16 रानियां थीं, एक सुभद्रांगी और 15 अन्य रानियां थीं। जो सुभद्रांगी थी वो क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि जो महान अशोक राजा थे, महान सम्राट अशोक, उनका जन्म सुभद्रांगी की कोख से हुआ था। सुभद्रांगी से तीन पुत्र हुए थे, अशोक, बीताशोक और अठान दो एक सुशीम, एक सुशीम नाम के पुत्र थे। सुभद्रांगी से तीन पुत्र अशोक, वीताशोक और सुशीम थे और अठानवे पुत्र अन्य थे। कुल बिंदुसार के 101 पुत्र थे। कुल कितने पुत्र थे बिंदुसार के? माना जाता है कि 101 पुत्र थे। आगे चलकर जब अशोक राजगद्दी पर बैठेंगे तो वो अपने 99 भाइयों को मार के फिर राजगद्दी पर बैठेंगे। पहली बार जब बिंदुसार का नाम इतिहास में इतिहास में बारहवीं शताब्दी में जैन लेखक हेमचंद्र की रचना परिशिष्ट परवाना में दिखाई पड़ता है। पहली बार अगर हम बिंदुसार के बारे में हमें कुछ जानकारी मिलती है तो बारहवीं शताब्दी में मिलती है। कहाँ से मिलती है? जैन लेखक हेमचंद्र की रचना परिशिष्ट परवाना से। बिंदुसार को पिता का पुत्र और पुत्र का पिता के नाम से जाना जाता है। ऐसा क्यों भाई? क्योंकि जो बिंदुसार थे वो महान सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे।
और महान सम्राट अशोक के पिता थे। बिंदुसार की इतनी उपलब्धियां नहीं थी, उनको पिता और पुत्र के नाम से जाना जाता है, क्योंकि उनके पिता महान थे, उनके पुत्र महान थे, इसीलिए बिंदुसार को पिता का पुत्र और पुत्र का पिता के नाम से जाना जाता है। इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा। बिंदु का बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला का विद्रोह हुआ, जो कि सिंधु एवं झेलम नदी के बीच में था। इन दोनों जो विद्रोहों का जिक्र बिंदुसार के शासनकाल में माना जाता है कि जब बिंदुसार का शासनकाल था तो तक्षशिला में दो विद्रोह हुए थे, जो कि सिंधु नदी और झेलम नदी के बीच में थे। तो ये थी बच्चों आज की छोटी सी क्लास जो कि बिंदुसार के बारे में थी, क्योंकि बिंदुसार की इतनी उपलब्धियां नहीं थी, उन उनके उनसे रिलेटेड हमें बहुत सारे क्वेश्चन नहीं याद करने पड़ेंगे। जो हमने पढ़ा है बस इतना काफ़ी है, इन बातों को आपको याद रखना होगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।